हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रिंस और स्वागत करता हूं आपका Magnet Brains में। तो हम class 10th में Maths का अपना चैप्टर coordinate geometry देख रहे थे और अपने इस चैप्टर के अंतर्गत प्रीवियस के कुछ लेक्चर्स के साथ हमने सेक्शन फॉर्मूले पे बेस्ड अपने सवालों के सीरीज की शुरुआत कर दी थी और इस सवालों की सीरीज में ऑलरेडी हमने काफी सारे सवालों को सॉल्व भी कर लिया है। तो इसी सवालों की सीरीज में आगे बढ़ते हुए इस लेक्चर में एक और शानदार, जानदार, मजेदार बोर्ड एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और क्रूशियल सवाल को सॉल्व कर लेते हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होगे सर कि ये सवाल ऑलरेडी हमसे दो बार बोर्ड एग्जाम में साल 2006 के कंपार्टमेंट में, इसके साथ साथ साल 2015 में पूछा जा चुका है, यानी कि ये सवाल अपकमिंग board exams के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अगर ये सवाल बोर्ड एग्जाम में आता है तो मल्टीपल वेज में पूछा जा सकता है। यह सवाल हमसे बोर्ड एग्जाम में सब्जेक्टिव के फॉर्मेट में दो मार्क्स में पूछा जाएगा। सर यही सेम सवाल हमसे बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू के फॉर्मेट में अगर आता है तो एक मार्क्स में पूछा जाएगा। तो सबसे पहले अपने सवाल को पढ़ के सवाल की कहानी देख लेते हैं। सवाल कह रहा है if A minus two comma minus one, B A comma zero, C four comma B and D one comma two are the vertices of a parallelogram, find the values of A and B. तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए सवाल का एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। एक्सप्लेनेशन की पूरी कहानी को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। तो सवाल ने हमें एक पैरेललोग्राम एबीसीडी के चारों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स प्रोवाइड कर दिए हैं। सवाल ने हमें एक पैरेललोग्राम एबीसीडी के चारों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स प्रोवाइड कर दिए हैं और इसके बाद सवाल हमसे ए और बी की वैल्यू पूछ रहा है। अब आप कहोगे सर ये ए और बी क्या है? तो सवाल के गिवन डेटा से मुझे समझ में आ रहा है कि ए मेरे पैरेललोग्राम एबीसीडी के वर्टेक्स बी का एक्स कोऑर्डिनेट है। इसी तरीके से मुझे अपने गिवन डेटा से यह समझ में आ रहा है कि बी मेरे पैरेललोग्राम के वर्टेक्स सी का वाई कोऑर्डिनेट है। तो सवाल का एक्सप्लेनेशन सभी को क्लियर हुआ कि नहीं? बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब एक्सप्लेनेशन क्लियर है तो चलते हैं सॉल्यूशन की कहानी पे। सॉल्यूशन की कहानी को ध्यान से सुनना। अगेन सवाल की वैरायटी पकड़ में आ रही है और इस वैरायटी को सबसे तेज किस मेथड से टैकल करते हैं ये हमें पता है। तो फटाफट तरीके से अपने इस सवाल को अपने डायगोनल वाली प्रॉपर्टी को मिड पॉइंट फॉर्मूले के साथ यूज करते हुए सॉल्व कर लेते हैं सर। तो यहां पे अब सॉल्यूशन की कहानी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सवाल के अनुसार डायग्राम क्रिएट कर लेते हैं।
तो पैरेललोग्राम पे चर्चा हो रही है, हम भी रैंडम तरीके से एक पैरेललोग्राम को ड्रॉ कर लेते हैं। तो मान लीजिए रैंडमली प्रिंस सर ने यहां पे पैरेललोग्राम को कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर लिया। अब बारी आती है पैरेललोग्राम के नामकरण की। तो सवाल ने इस बार पैरेललोग्राम का नामकरण प्रोवाइड कर दिया है सर। इस पैरेललोग्राम के परिवार वालों ने ऑलरेडी नामकरण प्रोवाइड कर दिया है। ध्यान से मेरी बात को सुनना सर, यहां पे ऑर्डर में वर्टिसेस है, कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है। क्या सिखाया था? नहीं लिखा हुआ मिले तो भी ये मान के चलेंगे कि they are taken in order. तो अगर ये ऑर्डर में है सर, ये हमने अज्यूम कर लिया, तो उस हिसाब से मुझे क्लियर हो रहा है सर, ऑर्डर के हिसाब से पहले ए आ रहा है, फिर बी आ रहा है, फिर सी आ रहा है, फिर डी आ रहा है। यानी कि मैं जो अपने पैरेललोग्राम का नामकरण करूंगा उसमें ये ऑर्डरली मैनर रिप्रेजेंट होना चाहिए, ये ऑर्डरली फैशन रिप्रेजेंट होना चाहिए सर। तो यहां से क्लियर हो जाता है कि मेरे पैरेललोग्राम का नामकरण होना चाहिए पैरेललोग्राम एबीसीडी, और किस तरीके से वर्टिसेस को प्लेस करना है यह भी यहां पे बहुत अच्छे से क्लियर है। तो क्वाड्रिलेटरल के नॉमेनक्लेचर के जो रूल्स जानते हैं उनके हिसाब से प्लेसमेंट कर लेते हैं। तो मान लीजिए इस वर्टेक्स के साथ स्टार्ट करते हैं, यहां पे रैंडमली इसको मान लो मैंने ए बोल दिया। अब ऑर्डरली फैशन आपको पता है सर, मान लो मैं ये वाली डायरेक्शन सेलेक्ट करता हूं, तो इस ऑर्डरली फैशन के हिसाब से ए के बाद क्या आएगा सर? बी आएगा। बी के बाद क्या आएगा सर? सी आएगा। सी के बाद ऑर्डरली फैशन में क्या आएगा सर? डी आएगा। तो पैरेललोग्राम बना लिया, नामकरण भी यहां पे कंप्लीट कर लिया। अब सवाल ने यहां पे हर वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स बिल्कुल स्पेसिफाई करके बता दिए हैं, उनको लिख लेते हैं सर फटाफट। ए के कोऑर्डिनेट्स गिवन है minus two comma minus one, B के कोऑर्डिनेट्स मुझे यहां पे गिवन है ए कॉमा जीरो, सी के कोऑर्डिनेट्स गिवन है फोर कॉमा बी, और फाइनली डी के कोऑर्डिनेट्स गिवन है वन कॉमा टू। तो यहां पे डायग्राम की कहानी कंप्लीट कर ली है। अब फटाफट डायगोनल्स बनाते हैं और मैथमेटिकल एनालिसिस को शुरू करते हैं सर। तो यहां पे ए और सी को ज्वाइन करके एक डायगोनल बना दिया, अगेन बी और डी को ज्वाइन करके एक और डायगोनल बना दिया। तो मिड पॉइंट की कहानी के मदद से बात करना स्टार्ट करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। मान लो सबसे पहले मैं लाल वाले डायगोनल को सिलेक्ट करता हूं, तो लाल वाले डायगोनल को सिलेक्ट करने के बाद अपने डायगोनल का मिड पॉइंट बता सकते हैं। क्या हो जाएगा सर मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स, ध्यान से सुनना।
सबसे पहले एसी को कंसीडर करते हुए मिड पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा एंड पॉइंट्स के एक्स कोऑर्डिनेट का एवरेज, यानी कि माइनस दो और चार का एवरेज, यानी कि चार माइनस दो बटे दो, यानी कि सर दो बटे दो, यानी कि एक। इसी तरीके से यहां पे कह देंगे सर कि मेरे मिड पॉइंट का जो y coordinate हो जाएगा सर, ये मिड पॉइंट का y coordinate हो जाएगा एंड पॉइंट्स के y coordinate का एवरेज, यानी कि माइनस एक और b का एवरेज, यानी कि इसको मैं लिख सकता हूं b minus one divided by two. Directly दिमाग में किया, इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो, अब ये जो मिड पॉइंट हमने निकाला है सर, ये मिड पॉइंट इस वाले डायगोनल के लिए भी मिड पॉइंट का ही काम करेगा। तो यहां पे अपने मिड पॉइंट फॉर्मूले को सेटिस्फाई करवा देंगे, सब कुछ निकल के आ जाएगा सर। सेटिस्फाई करवाते हैं, ध्यान से सुनना। तो यहां पे तुरंत कह देंगे कि डायगोनल बीडी के लिए मिड पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट है ये किसके बराबर हो जाएगा, तो एंड पॉइंट्स के एक्स कोऑर्डिनेट का एवरेज, यानी कि वन और ए का एवरेज, यानी कि one plus A by two. इसी तरीके से मिड पॉइंट का y coordinate क्या हो जाएगा सर, तो मिड पॉइंट का y coordinate देखिए क्या है, b minus one by two है। तो मिड पॉइंट का जो y coordinate हो जाएगा सर, ये एंड पॉइंट्स के y coordinate का एवरेज हो जाएगा, जो कि सिचुएशन के हिसाब से है टू और जीरो का एवरेज। टू और जीरो का एवरेज क्या बता दोगे सर, तुरंत कह दोगे two plus zero by two, यानी कि यहां पे सर टू बाई टू यानी कि वन हो जाएगा। तो ये कितना निकल के आ गया, वन निकल के आ गया। इसको सॉल्व कर लोगे बी आ जाएगा, इसको सॉल्व कर लोगे ए आ जाएगा, कहानी खत्म, पैसा हजम। फटाफट सॉल्व करते हैं सर। इसको सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो a plus one बराबर टू, यानी कि a बराबर टू माइनस वन, वन हो जाएगा, a की वैल्यू वन आ गई। इसको सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो b minus one बराबर टू, यानी कि b बराबर उस तरफ जाएगा टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, b की वैल्यू तीन के बराबर आ गई। तो हमने a की भी वैल्यू निकाल ली, b की भी वैल्यू निकाल ली। अब समझना इस सवाल में इंटरेस्टिंग क्या था, ध्यान से सुनना। तो नॉर्मली इस टाइप के जो सवाल बनाते हुए आ रहे हैं वहां होता यह था सर कि किसी एक डायगोनल से मुझे अपने मिड पॉइंट के दोनों कोऑर्डिनेट्स वैल्यू वैल्यू में मिल जाते थे, लेकिन यहां पे अगर मैं दोनों में से किसी भी डायगोनल को उठाऊंगा सर तो दोनों कोऑर्डिनेट्स मिड पॉइंट के वैल्यू वैल्यू में नहीं मिलेंगे। आपको यहां पे दिख रहा होगा लाल वाला डायगोनल अगर उठाओगे तो लाल वाले डायगोनल के मिड पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट आपको वैल्यू में मिल जाएगा, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट कुछ अननोन के टर्म में मिलेगा। अगर आप पर्पल वाला डायगोनल उठाते उस केस में मिड पॉइंट की बात करोगे सर तो वाई कोऑर्डिनेट आपको वैल्यू के टर्म में मिल रहा है, लेकिन एक्स कोऑर्डिनेट वैल्यू डायरेक्टली नहीं मिल रही है, कुछ अननोन के टर्म में मिल रहा है सर।
तो यहां पे इंटरेस्टिंग क्या हो रहा है? इंटरेस्टिंग ये हो रहा है कि नॉर्मली इस टाइप के सवालों में एक डायगोनल के एनालिसिस से मिड पॉइंट के दोनों कोऑर्डिनेट्स मिल जाते थे, जिसको दूसरे वाले में यूज कर देते थे। जबकि यहां पे ऐसा हो रहा है सर कि किसी भी एक के एनालिसिस से दोनों नहीं मिल रहा है, आधा इधर से मिल रहा है, आधा उधर वाले डायगोनल से मिल रहा है सर। इसी वजह से उसी अननोन के टर्म में हमने मिड पॉइंट की कहानी निकाल ली, उस कहानी को दूसरे डायगोनल के लिए सेटिस्फाई करवा दिया, सॉल्व करके आंसर निकाल लिया। तो कहानी सभी को समझ में आई, बिल्कुल आनी चाहिए। तो यहां पे क्या बोल दोगे सर? तुरंत कह दोगे ए की वैल्यू वन के बराबर और बी की वैल्यू थ्री के बराबर। तो उम्मीद करूंगा इस लेक्चर में जो भी बताया बहुत अच्छे से क्लियर है, कहीं किसी किस्म का डाउट नहीं है। अगर आपको लग रहा है कहीं कोई भी डाउट है तो लेक्चर को उस पॉइंट पे दोबारा से देखिए, जरूरत पड़े तो एक बार और देखिए, स्लो मोशन में देखिए, लेकिन एक बार खुद से ट्राई करिए जरूर। अगर उसके बाद भी समझ में नहीं आता तब तुरंत आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, आपके कमेंट्स का मैं रिप्लाई करने की कोशिश करता हूं। तो आज के पढ़ाए हुए नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। magnetbrains.com पे किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स और कोर्सेज मिल जाते हैं, वो भी बिल्कुल सिस्टमैटिक ऑर्डर में अरेंज्ड और क्वालिटी टीचर्स के द्वारा। वो बात जो कि Magnet Brains को खास बनाती है वो ये है सर कि जहां पे दूसरे चैनल शुरुआत का हल्का फुल्का कंटेंट आपको फ्री में देकर ललचाते हैं और बाकी के कंटेंट के लिए पैसे चार्ज करते हैं, वहीं पे Magnet Brains पे सारे कोर्सेज, पूरा का पूरा कंटेंट क्वालिटी टीचर्स के द्वारा पहले भी फ्री था, अभी भी फ्री है, आगे भी रहेगा। सब कुछ यहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है सर, कोई भी पैसे आपको नहीं लगने। बस आपके साइड से हमें एक ही चीज चाहिए जो कि हमें मोटिवेटेड रखती है, और वो है आपका प्यार और सपोर्ट। तो आप अपना प्यार और सपोर्ट हम पे इसी तरीके से बनाए रखें, हम इसी तरीके से आप लोगों के लिए मेहनत करते रहेंगे। इसी नोट पे लेक्चर को एंड करते हैं। Thank you.